हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA MOTORS के बारे में। TATA MOTORS के दोस्तों आज सेकंड क्वार्टर के नंबर्स निकल के आने वाले थे और सेकंड क्वार्टर के नंबर्स रिलीज कर दिए गए हैं, आउट हो चुके हैं। तो कैसे नंबर्स निकल कर आए सबसे पहले तो हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। नंबर्स को हम स्ट्रीट के एस्टिमेट से डेफिनेटली कंपेयर करेंगे कि कितने नंबर्स आने की एक्सपेक्टेशंस थी उसके मुकाबले, किस तरीके के नंबर्स निकल के आए और कल कैसा एक्शन देखने को मिल सकता है TATA MOTORS के अंदर, इसके बारे में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम TATA MOTORS के नंबर्स पर आ चुके हैं और नंबर्स को चलिए सबसे पहले देख लेते हैं किस तरीके की कंपनी के नंबर्स रिलीज़ किए गए हैं। सो, सब, सब, सबसे पहले दोस्तों कंपनी का आता है total revenue from operation. Company का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कितना रहा है इस साल पिछले साल के मुकाबले। सो, दोस्तों कंपनी का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आप ये देख सकते हैं कि पिछले साल तक था ये 79,611 करोड़। दोस्तों इससे बढ़ के कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू है वो बढ़ के एक लाख पाँच हज़ार करोड़ तक पहुँच चुका है। यानी कंपनी का जो रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार करोड़ से बढ़ के एक लाख पाँच हज़ार करोड़ पर आ जाता है। ये प्रीवियस क्वार्टर में दोस्तों एक लाख दो हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी ने अपने नंबर्स पेश किए थे। इसका मतलब ये है कि डेफिनेटली जो कंपनी की सेल्स है, सॉरी जो कंपनी का रेवेन्यू है, सेल्स है, जो भी बोल सकते हैं, वो दोनों इंक्रीज हुए हैं। क्यू वन क्यू भी इंक्रीज हुए हैं and definitely Y O Y भी आपको एक अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिलेगा। कंपनी की जो टोटल इनकम है, ये टोटल इनकम है, सो कंपनी की टोटल इनकम पिछले साल तक 80,649 करोड़ की थी, ये बढ़ के one lakh six thousand seven hundred fifty eight crore तक पहुंच चुकी है। यही दोस्तों ये प्रीवियस क्वार्टर में almost one lakh three thousand five hundred ninety six crore पे कंपनी की प्रीवियस क्वार्टर में टोटल इनकम निकल के आई थी। तो यहाँ पर भी बात साफ है कि क्यू ऑन क्यू भी आपको एक राइज देखने को मिला है और सालाना तौर पर भी आपको राइज जो है वो बेसिकली कंपनी के नंबर्स में देखने को मिला है। अब हमारे दोस्तों जो इंपॉर्टेंट डेटा होता है वो है प्रॉफिट का डेटा, कंपनी का मुनाफा कितना आया है। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों हम देखेंगे कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स पीबीटी, और उसके बाद बात करेंगे कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की। सबसे पहले तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स देख लेते हैं कंपनी का बेसिकली कितना आया है इस बार पीबीटी। सो दोस्तों पिछले साल तक कंपनी का दोस्तों ऑलमोस्ट जो आ, मुनाफा नहीं घाटा था कितना था, 1461 करोड़ का। ये बात कर रहा हूँ मैं पीबीटी की, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और दोस्तों इस बार जो कंपनी का पीबीटी निकल कर आया है वो है 5985 करोड़। तो यहाँ पर आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा जो कंपनी का पीबीटी है वो कितना ज़्यादा सुधर चुका है। कंपनी जो पहले घाटे में थी 1460 करोड़ के, उससे मुनाफे में आ चुकी है 5985 करोड़ के। यही दोस्तों ये प्रीवियस क्वार्टर में 4652 करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स था। तो यहाँ पर भी आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है। लेकिन अब दोस्तों जो खेल होता है वो है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में। क्यों? बिकॉज इसके अंदर दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ होती है दोस्तों इसमें करंट टैक्स और दूसरा होता है डिफर्ड टैक्स। अब इसके अंदर होता क्या है, बहुत बार आपको टैक्स क्रेडिट मिलता है और बहुत बार टैक्स आपको पे करना पड़ता है, यानी कंपनी को बेसिकली नेगेटिव में आ जाता है। सो, इस बार हुआ यही है कि कंपनी का जो दोस्तों जो टोटल टैक्स एक्सपेंस है वो डेफिनेटली इंक्रीज कर गया है। इसका मतलब क्या है दोस्तों, कंपनी ने पिछले बार जो कंपनी को टोटल टैक्स मिला था वो डिफर्ड जो मिला था वो ऑलमोस्ट था कि 1004 करोड़, ये कंपनी को मिल चुका था। लेकिन इस बार दोस्तों यही कंपनी को पे करना पड़ा है, जो ऑलमोस्ट चार सौ सत्तावन करोड़ का दोस्तों कंपनी का कंपनी को जो टैक्स मिल गया था उससे, मतलब जो कंपनी का रिटर्न हो चुका था, मतलब टैक्स क्रेडिट उसको कहते हैं, टैक्स क्रेडिट जो हुआ था 467 करोड़ का, 457 करोड़ का, ये इस बार कंपनी को 2200 करोड़ का दोस्तों टैक्स पे करना पड़ा है, राइट। तो जो नंबर्स थे पिछली बार, इसमें तो कंपनी को 457 करोड़ का क्रेडिट हो गया था टैक्स, लेकिन इस बार दोस्तों कंपनी का क्रेडिट नहीं हुआ। वही प्रीवियस क्वार्टर में भी ऑलमोस्ट one five one thousand five hundred sixty three three crore का कंपनी को टैक्स पे करना पड़ा था नेट नेट। तो ओवरऑल इस तरीके से दोस्तों नंबर्स होते हैं। उसके बाद यानी कंपनी का जो मुनाफा है वो 2202 करोड़ कम हो जाता है क्योंकि कंपनी को टैक्स इतना पे करना पड़ रहा है। लास्ट टाइम तो कंपनी को टैक्स बेसिकली क्रेडिट हो गया था। तो इस बार दोस्तों जो कंपनी का मुनाफा आया है, अब ये है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के आंकड़े। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दोस्तों कंपनी का 944 करोड़ का था, पिछली बार 944 करोड़ का घाटा था, लॉस था। वो कितना प्रॉफिट हो चुका है, 3764 करोड़। यही प्रीवियस क्वार्टर में था ऑलमोस्ट 3202 करोड़। तो कंपनी घाटे से मुनाफे में आ चुकी है और जो प्रीवियस क्वार्टर से भी कंपनी का जो मुनाफा है वो डेफिनेटली इस बार आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर है ईपीएस, पहले 2.47 नेगेटिव में था, अब ऑलमोस्ट 9.91 पॉजिटिव में जा चुका है। यानी बेसिकली कंपनी अपने हर एक शेयर पे ऑलमोस्ट नौ रुपये नब्बे पैसे से ज़्यादा कमा रही है। पिछली बार हर एक शेयर पे दो रुपये सैंतालीस पैसे कंपनी खो रही थी। ये प्रीवियस क्वार्टर तक ऑलमोस्ट 8.45 पे था। तो कंपनी के नंबर्स को अगर हम देखा जाए तो डेफिनेटली अच्छे दिखते हैं, लेकिन ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है बाजार की एक्सपेक्टेशंस। तो बाजार की एक्सपेक्टेशंस क्या थी? तो दोस्तों बाजार की एक्सपेक्टेशंस थी कि कंपनी करीबन 4039 करोड़ का प्रॉफिट रिपोर्ट करेगी, लेकिन 3764 करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट आता है। यानी बाजार के एस्टिमेट से ऑलमोस्ट 6.8% कंपनी का मुनाफा कम आया है, लेकिन रेवेन्यू इन लाइन है, कंपनी का इबिटा ऑलमोस्ट 0.6% ज़्यादा है और जो मार्जिन है वो ऑलमोस्ट 30 बेसिस पॉइंट कंपनी के ज़्यादा निकल कर आए जो बाजार की एक्सपेक्टेशंस थी। तो नंबर्स को अगर हम ऐसा देखा जाए तो डेफिनेटली दोस्तों नंबर्स बाजार के एक्सपेक्टेशंस के आसपास ही आए हैं। प्रॉफिट में ज़रूर थोड़ा बहुत कंपनी का एक्सपेक्टेशंस के बिलो नंबर्स पेश किए हैं कंपनी ने, बट अगेन मैं आपको उसके पीछे का रीज़न बता दिया है, बिकॉज जो कंपनी ने पिछली बार टैक्स कंपनी को क्रेडिट हुआ था, इस बार कंपनी को ऑलमोस्ट 2200 करोड़ का टैक्स वो लगा है। तो ये बात इंपॉर्टेंट होती है काफ़ी बार नंबर्स में समझना, बट ठीक है, बाजार में ज़रूरी होती है दोस्तों कंपनी के आगे की गाइडेंस, कि बाजार में कंपनी क्या गाइडेंस पेश कर रही है। तो TATA MOTORS की गाइडेंस हम देख लेते हैं। TATA MOTORS ने दोस्तों साफ साफ कहा है अपने क्यू टू पे कि जो जे एल आर की सेल्स है वो J L R almost J L R raises F Y twenty four EBIT margin guidance to eight percent from six percent. यानी कंपनी अपनी गाइडेंस और इंक्रीज कर रही है। पहले बाजार में मान के चल रही थी जे एल आर के लिए कि एफ वाई ट्वेंटी फोर में जो कंपनी के मार्जिन रह सकते हैं वो छः परसेंट रह सकते हैं, लेकिन इस बार दोस्तों वो छः परसेंट नहीं आठ परसेंट तक जा सकते हैं, अब कंपनी का ऐसा कहना है। इसका मतलब कंपनी जो पहले अपना मार्जिन्स को मान के चल रही थी उससे और बेहतर मार्जिन्स कंपनी का आ सकते हैं, तो पॉजिटिव बात है। सेकंड बात कंपनी ने कही है कि कंपनी ने कहा है कि हम ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे डिमांड पे क्योंकि एक्सटर्नल चैलेंजेस है, बट स्टिल रिमेन ऑप्टिमिस्टिक, मतलब कंपनी डेफिनेटली मानती है कि डिमांड सही है। थर्ड ये है कि anticipate a moderate inflationary environment. Company ने ये साफ साफ कहा है कि ज़रूर बहुत ज़्यादा नहीं बट मीडियम एक इन्फ्लेशनरी इन्वायरमेंट आपको रहता हुआ देखने को मिल सकता है।
चौथी बात कंपनी ने कही है कि एक स्ट्रॉन्ग एच टू यानी है, मतलब बेसिकली कंपनी का जो ऑर्डर बुक है जे की वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रही है, ये कंपनी ने साफ साफ कहा है। पांचवी बात कंपनी ने ये कही है कि वो स्ट्रॉन्ग डिमांड देखते हैं both in commercial vehicle and passenger vehicle segment. यानी अगर कंपनी की आप गाइडेंस समझेंगे, कंपनी की कमेंट्री समझेंगे, तो बेसिकली कंपनी की कमेंट्री आपको पॉजिटिव ही देखने को मिलेगी। अब डेफिनेटली कल देखना यही होगा कि स्टॉक इस पर रिएक्शन किस तरीके से देता है, क्योंकि जो नंबर्स निकल कर आए मुझे तो कहीं से भी ख़राब नहीं लगे। देखिए कंपनी फिर से बढ़िया परफॉर्म कर रही है। एक समय पे Tata Motors लगातार रिपोर्ट कर रही थी लॉसेस, अब लगातार रिपोर्ट कर रही है प्रॉफिट। ज़रूर प्रॉफिट में थोड़ी बहुत एक्सपेक्टेशंस के उतार चढ़ाव ऊपर नीचे हो गया, बट लेट्स सी टुमारो होता क्या है। सो कल एक्सपेक्टेशंस क्या करनी चाहिए? देखा जाए तो स्टॉक डेफिनेटली आज बढ़िया कर रहा था, क्योंकि बाजार भी आज बढ़िया था और स्टॉक में डेफिनेटली आपको उसका एक्शन देखने को मिला। नंबर्स देखिए कहीं से भी बुरे नहीं हैं। अब ये ज़रूर है कि बाजार के अनुमान के अगर नीचे निकल कर आए तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत आपको स्टॉक में उसका रिएक्शन देखने को मिले, बट स्टिल सिंपल बात यही है कि कंपनी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही है और कंपनी के आने वाले समय की जो गाइडेंस है वो भी डेफिनेटली बढ़िया है। मतलब कंपनी खुद कह के चल रही है कि हाँ यहाँ से परफॉर्मेंस और बेटर होनी चाहिए। और स्पेसिफिकली जो इनका एक सबसे एरिया ऑफ कंसर्न रहता था जो जे एल आर, वो डेफिनेटली बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। इस तरीके की पूरी पूरी उम्मीद अब बाजार, बाजार को लगा के चलनी चाहिए, क्योंकि कंपनी खुद कह रही है कि जो पहले छः परसेंट हम मार्जिन हम मान के चल रहे थे, अब छः परसेंट छोड़िए, ये आठ परसेंट तक हो जाएंगे, राइट। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आई थिंक मैटर करती है और डेफिनेटली इस पर बाजार का रिएक्शन कल देखने को मिलेगा। बाकी स्टॉक डेफिनेटली देखिए बढ़िया कर रहा है, आज नंबर्स भी ठीक ठाक निकल कर आए हैं और मेरे हिसाब से स्टॉक में एक अच्छा खासा मूव देखने को मिला है। ज़रूर अभी गिरावट में स्टॉक का उस पर असर देखने को मिला, बट स्टिल शेयर का जो बावन हफ्तों का ये six seventy seven point eight zero का, अभी देखना कि कब तक ये अचीव फिर से कर पाता है। तो इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप लोगों का क्या व्यू है, क्या लगता है आपको कल क्या स्टॉक अच्छी खासी तेज़ी करके दिखाएगा या फिर कल आपको प्रॉफिट बुकिंग Tata Motors के स्टॉक में देखने को मिलेगी? तो इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.